नमस्कार। Arms and the Man मैं पूरा अपलोड कर चुकी हूँ आपके लिए और आज Arms and the Man as an anti romantic comedy देखते हैं। लॉन्ग आंसर अक्सर यही पूछा जाता है कि discuss Arms and the Man as an anti romantic comedy. तो आपकी शिकायत होती है कि भाई हम स्क्रीनशॉट कैसे लें, तो पहले आप ये दो पैराग्राफ्स के स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मैंने अभी पेन अपना आगे नहीं रखा है। और उसके बाद आप ये चलिए आगे वाले ये तीन पैराग्राफ्स के आप ले लीजिए स्क्रीनशॉट और ये आगे यहाँ तक ले लीजिए इस एक पेज का, ठीक है। जब आप पढ़ रहे थे इस ड्रामा को तब भी मैंने बहुत सारी चीज़ें मार्क करवाई थी आपको और आ, मैंने आपको बताया था कि ये कोटेशंस आप याद रखिए, कुछ डायलॉग्स आप याद रखिए, जिससे ये प्रूव होता है कि Arms and the Man एक anti-romantic comedy है। चलिए शुरू करते हैं जो हमारे सामने है उस आंसर को। A humorous and serious play. ये जो कॉमेडी है एक हास्य से भरा हुआ और साथ ही एक सीरियस भी है प्ले। इसमें चीज़ें हास्यास्पद रूप से कही गई हैं, हँसी मजाक के तौर पर कही गई हैं, लेकिन जो बातें कही गई हैं वो सीरियस हैं। Arms and the Man is a humorous play but not free from seriousness. तो Arms and the Man एक हास्य से भरा हुआ नाटक है, लेकिन गंभीरता से मुक्त नहीं है। It makes us laugh, ये हमको हंसाता है, and it makes us think, और ये हमको सोचने पर भी मजबूर करता है। फॉर, क्योंकि it has a serious message to give, क्योंकि इसमें एक गंभीर मैसेज दिया गया, संदेश दिया गया है। What makes this better, जो चीज़ इसको और बेहतर बनाती है, is the freshness, वो ताजगी है, of its serious and comic points, इसके जो गंभीर और हास्य से भरे हुए बिंदु हैं। It is a comedy full of humour, ये एक ऐसी कॉमेडी है जो कि हास्य से भरी हुई है। विट माने जो हाजिर जवाबी होती है, हाजिर जवाबी से भरी हुई है, सटायर व्यंग से भरी हुई है, एंड आयरनी और विडम्बना से भरी हुई है। It has a wonderful climax, इसका जो क्लाइमैक्स है वो बड़ा आश्चर्यजनक है, एंड हैप्पी एंडिंग, और इसका जो अंत है वो सुखद होता है। By the end of the story, कहानी ख़त्म होने तक all the problems are solve, सारी समस्याओं के हल निकल आते हैं। एंड ऑल the characters, और सारे पात्र, पर्टिकुलरली ख़ास तौर पर यंग मैन एंड वेमेन, जो युवक और युवतियां हैं, आर एंगेज्ड, उनकी सगाई हो जाती है। फिर है the rejection of romantic view of war. तो यहाँ पर रोमांटिक व्यू जो होता है, मतलब एक आदर्शवादी जो विचारधारा होती है युद्ध को लेकर, उसका रिजेक्शन हुआ है, उसको नकारा गया है।
In Arms and the Man Shaw has rejected the romantic idea of war. तो इस नाटक में शॉ ने अस्वीकार किया है रोमांटिक आइडिया, जो रोमांटिक विचार होते हैं युद्ध के बारे में। The idealistic notion of war, यानी आदर्शवादी विचार युद्ध का, इज है that man fight, कि लोग लड़ते हैं because they are heroes and soldiers, क्योंकि वो नायक होते हैं और सैनिक होते हैं। Who take the greatest risk, यहाँ पर थोड़ा सेंटेंस गड़बड़ है, देखिए। मैन जब यहाँ पर प्लूरल है तो यहाँ हीरोज तो ठीक है, यहाँ भी सोल्जर्स होना चाहिए, है ना। And the soldier who takes the greatest risk wins the greatest glory. अच्छा फिर तो ठीक है, क्योंकि यहाँ सेंटेंस थोड़ा अलग हो गया। एंड the soldier और वो सैनिक, who takes जो लेता है, the greatest risk यानी सबसे बड़ा खतरा, विंस द ग्रेटेस्ट ग्लोरी, वो उसकी जीत सबसे महान होती है। And is the greatest hero, और वो महानतम हीरो भी होता है। Rena imagines war as an exciting sport and worships Major Sergius as the lord of her heart. Rena imagine करती है, कल्पना करती है कि जो वॉर है, युद्ध है, एज एन एक्साइटिंग स्पोर्ट, वो बड़ा उत्तेजना से भरा हुआ खेल है। एंड वर्शिप्स, और वो पूजा करती है मेजर सर्जियस की, as the lord of her heart, अपने दिल के महाराज की तरह या अपने दिल के देवता की तरह। But when she comes in contact, लेकिन जब वो संपर्क में आती है, with one of the defeated, एक हारे हुए सैनिक के, she sees it, तो वो देखती है एज अ ड्रेडफुल रियलिटी, कि ये तो बड़ी ख़तरनाक, बड़ी भयावह वास्तविकता है। She no longer worships worships Sergius as her hero, अब वो सर्जियस को अपने नायक के तौर पर उसकी पूजा नहीं करती। जब वो वास्तविकता देखती है युद्ध की तो वो फिर ही सर्जियस की पूजा नहीं करती। Major Sergius who is the idol, Major Sergius जो कि आदर्श है, वैसे आइडल माने स्टैच्यू होता है जिसकी पूजा की जाती है, देवता कह सकते हैं, ऑफ his regiment, अपनी रेजिमेंट का, ऑल्सो रिजेक्ट्स, वो भी अस्वीकार कर देता है द रोमांटिक व्यू, यानी कल्पना से भरा हुआ जो विचार है, ऑफ वॉर, युद्ध का, after he loses his reputation and promotion, जब वो अपनी ख्याति को खो देता है और अपना प्रमोशन भी खो देता है, ना तो उसका प्रमोशन होता है और उसको प्रसिद्धि भी नहीं मिलती, तारीफ भी नहीं मिलती। He comes to his senses, माने उसको होश आता है, एंड सेंड्स his resignation, और वो अपना त्यागपत्र दे देता है, इस्तीफा दे देता है। ही रियलाइजेस, वो महसूस करता है, that there is no romance in soldiership, कि सैनिक का काम करने में कोई रोमांस की बात नहीं है। कोई आदर्श की या हीरो जैसी कोई बात नहीं है। ही टेल्स लेडी कैथरीन वो लेडी कैथरीन को बताता है that soldiering is the art कि सैनिक होना एक कला है ऑफ़ अटैकिंग मर्सीलेसली यानी बड़ी दयाहीन तरीके से दुष्टतापूर्वक आक्रमण करना when you are strong जब आप ताकतवर हो and keeping out of harm's way और ख़तरे से थोड़ा दूर रहना, बचकर निकलना when you are weak जब आप कमज़ोर हो। फिर है रियलिटीज़ ऑफ़ वॉर युद्ध की वास्तविकताएँ। Captain Bluntschli holds the realistic view of war Captain Bluntschli युद्ध के बारे में बड़ा रियलिस्टिक विचार रखता है, यथार्थवादी विचार रखता है। He believes that there is no romance in war and soldiership उसका विश्वास है कि युद्ध में या सैनिक होने में कोई रोमांस की बात नहीं है। विक्ट्री और डिफीट जीत या हार इन वॉर युद्ध में is a matter of chance वो इत्तेफाक की बात होती है। बीइंग अ प्रोफेशनल सोल्जर एक व्यावसायिक सैनिक होना ही प्रेफर्स होने की वजह से ही प्रेफर्स वो ज़्यादा पसंद करता है चॉकलेट्स को टू कार्ट्रिजेस बजाय कारतूसों के इन the battle field यानी युद्ध के मैदान में। ही टेल्स मेजर सर्जियस वो मेजर सर्जियस को बताता है I am a professional soldier मैं एक व्यावसायिक सैनिक हूँ। I fight when I have to मैं तब लड़ता हूँ जब मुझे लड़ना पड़ता है। And I am very glad और मैं बहुत खुश होता हूँ to get out of it when I haven't to उससे बाहर निकलकर जब मुझे नहीं लड़ना पड़ता। दस इस प्रकार Rena and Major Sergius are cured of their romantic notions. Raina और मेजर सर्जियस का इलाज हो जाता है जो उनके रोमांटिक नोशंस थे, यानी कल्पना से भरे हुए विचार थे ऑफ़ वॉर युद्ध के when they realise जब वो महसूस करते हैं the grim realities जो ग्रिम माने सीरियस या फिर जो डार्क हैं डार्क रियलिटीज़ ऑफ़ वॉर युद्ध की आफ्टर कमिंग इन कॉन्टैक्ट यानी संपर्क में आने के बाद विद अ प्रैक्टिकल सोल्जर एक व्यावहारिक सैनिक से जो कि कैप्टन ब्लेंशरी है। फिर है the rejection of romantic view of love and marriage. अब यहाँ इस नाटक में रिजेक्शन किया गया है, अस्वीकार किया गया है प्यार और शादी के रोमांटिक व्यूज़ को। The romantic ideas यानी कल्पना से भरे हुए विचार ऑफ़ लव प्यार का आइडिया है is that वो है it is a meeting of two persons कि ये दो लोगों का मिलन है falling in love at first sight जिनको पहली नज़र में प्यार हो जाता है, जैसा कि आपने एज you like it में भी देखा था। The romantic view of marriage तो कल्पना से भरा हुआ विचार जो शादी का है is that it is the mean time of beautiful heroine with a handsome hero it is the ये मीन टाइम तो कुछ गड़बड़ है। आप इस चाहे इसको मीटिंग कर लीजिएगा that it is the meeting of beautiful heroine with a handsome hero. This idea of love and marriage has been rejected by Shaw. तो ये जो आइडिया है लव और मैरिज का रिजेक्ट किया गया है शॉ के द्वारा। अब फिर से आप अपना भाई स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये फिर नेक्स्ट हेडिंग है the realities of love and marriage यानी जो वास्तविकताएँ हैं प्यार और शादी की। शॉ हैज़ एक्सपोज्ड शॉ ने एक्सपोज किया है यानी दिखाया है आ, मतलब कि पोल खोली है the realities वास्तविकताओं की ऑफ मैरिज शादी की in Arms and the Man इस नाटक में। A person's marriage does not depend so much on beauty as on physical fitness and ability to provide comfort and stability to one's partner. तो ए पर्सन्स मैरिज एक आदमी की शादी डज not depend निर्भर नहीं करती सो मच इतना ज़्यादा ऑन ब्यूटी खूबसूरती पर एज ऑन फिजिकल फिटनेस जितना कि शारीरिक फिटनेस पे एंड एबिलिटी और ताकत पे टू प्रोवाइड उपलब्ध कराने की कंफर्ट आराम एंड स्टेबिलिटी और स्थिरता टू वंस पार्टनर अपने साथी को। शॉ बिलीव्स शॉ इस बात पर विश्वास करता है that marriage is a means कि मैरिज एक संसाधन है not of satisfying individual desires of man and women यानी जो एक महिला या पुरुष हैं, उनकी व्यक्तिगत इच्छाओं को पूरा करने की का साधन नहीं है बट बल्कि ऑफ ब्रिंगिंग टू बर्थ यानी पैदा करना a new and better generation एक नई और बेहतर पीढ़ी को। Rena is cured of her romantic notion Raina के जो रोमांटिक नोशन हैं, जो कल्पना से भरे हुए विचार हैं, उनका इलाज हो जाता है यानी वो ख़त्म हो जाते हैं ऑफ लव प्यार के बारे में and she takes Captain Bluntschli और वो मतलब मंजूर करती है, स्वीकार करती है कैप्टन ब्लंशली को एज हर हस्बैंड अपने पति के तौर पर। Because क्योंकि ही is more practical वो ज़्यादा व्यवहारिक है एंड कॉमन में और सामान्य है than Major Sergius Major Sergius से। And because he is able to give her comforts of life और क्योंकि वो उसको ज़िंदगी के आराम देने में ज़्यादा समर्थ है। Louka too chooses Major Sergius Louka भी मेजर सर्जियस को चुनती है एज हर हस्बैंड अपने पति के तौर पर because क्योंकि she can have stability उसको भी स्थिरता मिलती है कंफर्ट्स आराम मिलते हैं एंड गुड चिल्ड्रन और अच्छे बच्चे, हालाँकि वहाँ दिखाए नहीं गए हैं, लेकिन भविष्य में मिले होंगे फ्रॉम हिम उससे। अब ये नेक्स्ट हेडिंग है, आप अपना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैंने पेन हटा रखा है भाई। एक बच्चे की बड़ी रिक्वेस्ट थी कि पेन हटा लिया कीजिए, हमें स्क्रीनशॉट लेने होते हैं। वैसे आपको स्क्रीनशॉट की ज़रूरत नहीं है, आप लिख भी सकते हैं साथ साथ में, थोड़ा स्लो कर लीजिए वीडियो को। चलिए जैसी आपकी इच्छा, मैंने हटा रखा है और आपने ले लिया होगा स्क्रीनशॉट। अब देखते हैं romantic mask of Raina and Sergius removed. Raina और सर्जियस के जो रोमांटिक मास्क थे उन्होंने लगा रखे थे वो रिमूव हो जाते हैं। फ़िल्म पूरे ड्रामा में आपने देखा होगा। The romantic mask, जो रोमांटिक मुखौटे लगा रखे थे, that Raina has worn about her real character, जो रैना ने अपने वास्तविक चरित्र के ऊपर लगा रखे थे सिंस हर चाइल्डहुड, अपने बचपन से, is removed, वो हटा दिया जाता है by captain Bluntschli, captain Bluntschli के द्वारा। Raina has built up an imaginary self, Raina ने एक काल्पनिक अपने आप को बना रखा है, but Captain Bluntschli is not deceived, लेकिन कैप्टन ब्लंशली धोखा नहीं खाता है। He says to her, वो उससे कहता है, when you strike that noble attitude and speak in that thrilling voice I admire you, यानी जब तुम ये अपना नोबल एटीट्यूड दिखाती हो और बड़ी उत्साहित आवाज़ में बोलती हो तो मैं तुम्हारी तारीफ़ करता हूँ। But I find it impossible, लेकिन मुझे ये असंभव लगता है, to believe a word you say, एक भी शब्द पर विश्वास करना जो तुम कहती हो। हियरिंग this, ये सुनकर, she surrenders to him, वो उसके सामने समर्पण कर देती है, एंड आस्क्स हिम, और उससे पूछती है, how did you find me out, तुमको मैं कैसी लगी। I did it when I was a tiny child to my nurse, यानी मैं इसी तरीके से बोलती थी अपनी नर्स से जब मैं छोटी बच्ची थी। She believed in it, वो इस पर विश्वास करती थी, यानी मैं जो भी बोलती थी उस पर विश्वास करती थी। आपको डायलॉग याद आ गए होंगे अगर आपने वो वीडियो देखा है तो।
I do it before my parents मैं ऐसा ही अपने माँ बाप के सामने बोलती हूँ। They believe in it वो भी इसमें विश्वास करते हैं। I do it before Sergius मैं सर्जियस के सामने भी ऐसा ही करती हूँ। He believes in it वो भी इसमें विश्वास करता है। But her Swiss visitor does not believe in it लेकिन उसका जो स्विट्ज़रलैंड का वासी है, जो फ्यूजिटिव है, जो भगोड़ा आता है कैप्टन ब्लंशली वो उस पर विश्वास नहीं करता है। Major Sergius also discovers his true nature Major Sergius को भी अपनी खुद की सच्चाई पता चलती है when he analyses himself जब वो अपने आप का आकलन करता है, विश्लेषण करता है he is surprised at himself तो वो अपने आप में आश्चर्यचकित होता है। आपको याद होंगे वो डायलॉग्स के, वो सर्जियस क्या सोचेगा जो युद्ध में लड़ा था, जो एक सैनिक था सर्जियस, वो आज वाले सर्जियस को देखेगा तो क्या सोचेगा, है ना? वो अपने आप के बारे में कई डायलॉग मारता है, आपको याद होंगे। Half a dozen Sergiuses keep popping in and out of his handsome figure यानी उसका जो खूबसूरत फिगर है उसमें से आधा दर्जन सर्जियस आते जाते रहते हैं। Louka shows him the real Sergius that he is. Louka उसको वास्तविक सर्जियस के दर्शन कराती है जो कि वो है, यानी लूका के सामने ही सच्चा सर्जियस निकलकर सामने आता है। फिर है ह्यूमर एंड सटायर, यानी इस नाटक में हास्य है और व्यंग है। अच्छा, देखिए, अगर आप ये हेडिंग्स हटा देंगे तो मान लीजिए आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है humour and satire in Arms and the Man, तो ये आपका आंसर वहाँ भी काम करेगा, है ना। तो आप चाहें तो हेडिंग्स हटाकर जो यहाँ पर पड़े हुए हैं, आप सिंपली पैराग्राफ चेंज करते जाइएगा, है ना, वो ज़्यादा सूटेबल रहता है आपका आंसर। आपकी इच्छा है वैसे तो जब आप हेडिंग्स डालना चाहें हेडिंग्स डाल सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन क्या है, एक ही तरीके से नहीं पूछा जाता है, कई तरीके से घुमा फिरा कर पूछा जाता है। जैसे एक तो क्वेश्चन यही आ सकता है आपसे कि discuss Arms and the Man as an anti romantic comedy. दूसरा क्वेश्चन आपसे ये भी कहा जा सकता है कि discuss humour and satire in the drama Arms and the Man. तब फिर ये जो आपके हेडिंग्स होंगे थोड़े से क्या है, इरेलीवेंट से हो जाएंगे, है ना। तो हेडिंग्स क्या है, एक पर्टिकुलर क्वेश्चन के हिसाब से तैयार किए जाते हैं और वही क्वेश्चन जब घुमाकर आ जाता है तो वो हेडिंग्स इरेलीवेंट हो जाते हैं, है ना। तो बेहतर ये होगा कि आप ये हेडिंग्स वहाँ रिमूव कर दें, है ना। थोड़ा सा जो मैटर है ना उसको यूज़ करना आपको आना चाहिए, तो वो आर्ट आप <laughs> सीख लीजिए कि कहाँ हम हेडिंग हटा के इस मैटर को यूज़ कर सकते हैं अगर आंसर दूसरे तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है, है ना। तो मैटर तो देखिए वही रहता है, चाहे किसी स्टोरी पर बेस्ड क्वेश्चंस हों, चाहे किसी नॉवल पर बेस्ड क्वेश्चंस हों या ड्रामा पर बेस्ड क्वेश्चंस हों। जो आपने पढ़ लिया, ड्रामा आपने मेरे साथ पढ़ाई है, तो मैटर तो वही रहेगा, सिर्फ आपको उसे यूज़ करना आना चाहिए कि कैसे हम थोड़ा सा घुमा दें तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, है ना। तो इसलिए मेरी आपको ये सलाह थी कि जैसे ह्यूमर एंड सटायर पर अगर ये आता है तो ये मैटर यही यूज़ हो जाएगा आपका, लेकिन आ, वो आप ये हेडिंग्स उस वक्त रिमूव कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं, स्क्रीनशॉट तो आपने ले लिया होगा, ये लास्ट पार्ट है इस आंसर का। The anti-romantic view of war and love and the exposure of the real nature of Major Sergius and Raina have been presented by using humor and satire in the play. यानी जो एंटी रोमांटिक व्यू है वॉर और लव, युद्ध का और प्रेम का, एंड द एक्सपोजर, और एक्सपोजर होता है पोल खोलना, है ना, एक आ, सामने आना, ऑफ रियल नेचर्स, वास्तविक प्रकृति का, of Major Sergius and Raina, Major Sergius और रैना का, have been presented, प्रस्तुत किए गए हैं, बाय यूजिंग माने प्रयोग करके, ह्यूमर एंड सटायर, हास्य और व्यंग को, इन the play, इस नाटक में। Characters like Raina, Sergius and Major Petkoff stand ridiculed and exposed. तो ये जो पात्र हैं रैना, सर्जियस और मेजर पेटकॉफ जैसे जो कैरेक्टर्स हैं, उन पर रिडिक्यूल किया गया, मतलब उनका उनका ऊपर व्यंग किया गया, उनका मजाक बनाया गया है, एंड एक्सपोज माने उनकी पोल खोली गई है। The serious ideas of war and love, जो गंभीर विचार हैं युद्ध और प्रेम के, हैव बीन मेड लाइवली, उनको सजीव करके दिखाया गया है, एंड एम्यूजिंग, और उनको एम्यूजिंग माने रोचक बनाया गया है, by introducing Luka and Nicola episode. Luka और निकोला का जो एपिसोड है, निकोला और लूका मैंने आगे पीछे का बोल दिया, कोई बात नहीं, आ, उनके एपिसोड को इंट्रोड्यूस करके। The comic incidents introduced from time to time, यानी वक्त वक्त पर जो हास्यास्पद स्थितियां दिखाई गई हैं, घटनाएं दिखाई गई हैं, in the course of the story, यानी कहानी के दौरान, इस ड्रामा के दौरान, नाटक के दौरान, प्रोवाइड अस रिलीफ, हमको राहत देती हैं, फ्रॉम सीरियसनेस, गंभीरता से।
He thought that less serious aspects of society might be changed by making pleasant fun of them. He thought माने कौन सोचता था कि ये बर्नार्ड शॉ के बारे में दिया गया है। उसका मानना था कि जो लेस सीरियस एस्पेक्ट्स हैं, यानी थोड़े कम गंभीर पहलू हैं सोसाइटी के, समाज के, माइट बी चेंज्ड, उनको बदला जा सकता है, उनको सुधारा जा सकता है by making pleasant fun of them, यानी उनका हल्का सा मजाक बनाकर। फिर है हैप्पी एंडिंग, यानी इस कहानी का अंत सुखद होता है। दो हालाँकि the play is very serious, ये नाटक बड़ा गंभीर है। फ्रॉम the beginning, शुरुआत से, and the situations are complicate, जो परिस्थितियाँ हैं वो थोड़ी जटिल हैं। एवरीथिंग एंड्स, हर चीज़ ख़त्म होती है। As well the play reaches its ending, मतलब अच्छे से ख़त्म होती हैं हर चीज़ें। एवरीथिंग एंड्स वेल, हर चीज़ अच्छे से ख़त्म होती है। As the play reaches its ending, जब ये नाटक अपने अंत तक पहुंचता है। All the problems are solve, सारी समस्याएं हल हो जाती हैं। एंड एवरीबडी is satisfied, और हर कोई संतुष्ट होता है। Rena accepts Captain Bluntschli as her husband, Rena Captain Bluntschli को अपने पति के रूप में स्वीकार करती है। Louka takes Major Sergius as her husband, और लूका मेजर सर्जियस को अपना पति स्वीकार करती है। ओनली निकोला, केवल निकोला, हु ट्राइज हार्ड, जो बहुत कोशिश करता है टू गेट मैरिड, शादी करने की, टू लूका, लूका से, is left without, left out without a partner, वही एक पार्टनर के बिना रह जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है निकोला के, अगर आपने ड्रामा पढ़ा है, वो सारे वीडियोस देखें तो आपको याद होगा कि निकोला तो खुद ही एक दुकान खोलना चाहता है और चाहता है कि लूका सर्जियस से शादी कर ले, किसी बड़े घराने में शादी कर ले और एक कस्टमर के तौर पे उसकी दुकान पे आया करे और अपनी दूसरी जो रिच सहेलियां हैं, धनवान सहेलियां हैं, उनको भी उसकी शॉप के बारे में बताया करे। सोफिया में वो दुकान खोलना चाहता है, आपको याद होगा। ये very short answer type questions में आपसे पूछा जा सकता है कि निकोला आपसे, निकोला कहाँ पर अपनी दुकान खोलना चाहता था, तो वो फैक्ट्स आप याद रखिए। और गुजारिश मेरी यही रहेगी कि आप पूरा नाटक ढंग से पढ़िए, जो सारे वीडियोस मैंने अपलोड किए हैं इस नाटक के वो ज़रूर देख लीजिएगा। उसके बाद आप किसी भी सवाल का जवाब आसानी से दे सकते हैं, very short answer type questions, multiple choice questions, क्योंकि भले ही आपका एग्ज़ाम डिस्क्रिप्टिव होगा लेकिन जो सेक्शन ए है, पिछली बार जो पैटर्न आया था उसमें सेक्शन ए में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी थे, तो आपको पूरा ड्रामा ध्यान से पढ़ना है, ठीक है।
ये एक और दूसरी किताब है और इसका मैटर भी मुझे अच्छा लगा। पिछला, पिछली वाली बुक में उतना ही दे रखा था जितना मैंने आपको करा दिया अभी। और ये एक और दूसरी किताब है। आप चाहें तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ जैसे जो शुरुआत की गई है, दो पॉइंट्स दिए गए हैं कि एक anti-romantic comedy के तौर पर क्या क्या चीज़ें इसमें डिस्कस की गई हैं, तो इन्होंने दो पॉइंट बनाए हैं, जैसे आप देख ही रहे होंगे। पहला point, the play discards romantic views regarding love and marriage, यानी ये जो नाटक है डिस्कार्ड करता है, रिफ्यूज़ करता है, अस्वीकार करता है रोमांटिक व्यूज़ को रिगार्डिंग लव एंड मैरिज। और दूसरा, the play exposes the emptiness of romantic glorification of war. तो ये जो प्ले है एक्सपोज करता है, पोल खोलता है the emptiness माने खोखलेपन की, of romantic glorification of war, यानी एक जो ग्लोरीफाई किया जाता है, बढ़ा चढ़ा कर तारीफ की जाती है वॉर की, उसको एक्सपोज करता है। बिसाइड्स, इसके अलावा the dramatist passes satire, जो नाटककार है वो व्यंग करता है on imaginative view and takes realistic approach towards love, marriage and war. तो जो इमेजिनेटिव व्यू होते हैं यानी कल्पना से भरे हुए विचार होते हैं उन पर सटायर करता है और एक रियलिस्टिक अप्रोच वो अपनाता है लव और मैरिज और वॉर की तरफ। ठीक है, इन्होंने थोड़े से अलग यहाँ पर हेडिंग दे रखे हैं, आप चाहें तो ये वाले हेडिंग भी उसमें शामिल कर सकते हैं, जो अभी पिछली बुक में से मैंने आपको कराया, ये हेडिंग्स भी आप उसी में शामिल कर लीजिए। एक खुद का एक बड़ा सा आंसर तैयार कीजिएगा, है ना। तो इसमें रोमांटिक ओपनिंग है, आपने देखा ही था कि प्ले शुरू किस तरीके से हुआ था। The play opens in a romantic way, एक बड़े काल्पनिक तौर पर शुरू होता है, बड़े रोमांटिक तरीके से ये नाटक शुरू होता है, जैसा आपको याद होगा। The action takes place in a young girl's bed chamber in Bulgaria. तो जो एक्शन है यानी ये जो नाटक शुरू होता है वो एक युवती के बेड चैम्बर में शुरू होता है बुल्गारिया में। In her costly night gown, अपने महँगे नाइट गाउन में, अ ब्यूटीफुल यंग गर्ल, एक खूबसूरत युवती ऑफ 23 यानी 23 साल की, stands in the balcony, balcony में खड़ी हुई है, enjoying herself the romantic view of stars, यानी खुद आनंद ले रही है रोमांटिक व्यू ऑफ स्टार्स, यानी सितारों को देख रही है, सितारों का बड़ा खूबसूरत सा नज़ारा है, उसको निहार रही है। She likes loneliness, वो अकेलापन पसंद करती है, टू वॉच, देखने के लिए, ट्विंकलिंग स्टार्स, टिमटिमाते हुए तारे। जस्ट then, ठीक तभी, हर मदर्स इंफॉर्मेशन, उसकी माँ की सूचना, that her beloved Sergius, कि उसका प्रिय Sergius has got victory in the battle, उसको युद्ध में जीत मिली है fills Rena's heart with a joyful pride Rena के दिल को भर देता है खुशी से भरे हुए गर्व के साथ। She tells her mother वो अपने माँ को कहती है when I buckled on Sergius sword जब मैंने सर्जियस की तलवार बांधी थी ही लुक्ड सो नोबल वो इतना अच्छा दिख रहा था। फिर है अपीयरेंस ऑफ़ कैप्टन ब्लंशली यानी कैप्टन ब्लंशली का आगमन। चलिए इस हेडिंग को देख लीजिए क्योंकि ये जो व्यू है रैना का कैप्टन ब्लंशली के आने के बाद ही तो बदलता है। तब तक तो वो माँ बेटियाँ बहुत गर्व कर रही थीं, बहुत अच्छा महसूस कर रही थी सर्जियस के बारे में और युद्ध के बारे में। तो जैसे ही कैप्टन ब्लंशली आता है और वो अपना व्यू रखता है, तब रैना के विचार बदलते हैं। तो भाई चाहो तो आप फिर से इसका ले लो screenshot. As a fugitive Captain Bluntschli enters Rena's room तो एक भगोड़े के रूप में कैप्टन ब्लंशली रैना के कमरे में घुसता है। He threatens her with a pistol तो वो एक पिस्टल के साथ उसको धमकी देता है। For Rena it is all a romantic scene of an opera Rena के लिए ये तो ओपेरा का एक रोमांटिक सीन हुआ। She feels pity on Captain Bluntschli उसको कैप्टन ब्लंशली पर दया आती है एंड ऑफर्स हर हिम आना चाहिए। एंड ऑफर्स हिम चॉकलेट्स या फिर अपनी चॉकलेट्स देती है, ये भी सही है, हर भी सही है यहाँ पर। Offers her chocolates to eat यानी उसको खाने के लिए अपनी चॉकलेट्स देती है। When Bulgarian officer search her room जब बुल्गेरियन ऑफिसर उसके कमरे की तलाशी लेते हैं she hides him वो उसको छिपा देती है। Captain Bluntschli's straightforwardness captain Bluntschli की जो स्ट्रेट फॉरवर्डनेस मतलब सीधी सपाट बात करने की आदत है इम्प्रेसेस हर वो उसको प्रभावित कर लेती है। ही ब्रेक्स नंबरलेस प्रेजुडिसेस वो तोड़ता है नंबरलेस माने अनगिनत प्रेजुडिसेस माने पूर्वाग्रह regarding the romantic glory of war and soldiers ये जो रोमांटिक आइडियाज़ हैं रैना के रिगार्डिंग माने संबंध में, युद्ध और सैनिकों के संबंध में जो उसके रोमांटिक आइडियाज़ हैं, उनको तोड़ता है वो। Captain Bluntschli tells her Captain Bluntschli उसको बताता है I have no ammunition मेरे पास कोई गोला बारूद नहीं है। What use are cartridges in battle युद्ध में कारतूसों का उपयोग ही क्या है? I always carry chocolate instead मैं तो उसके बजाय हमेशा अपने साथ चॉकलेट्स रखता हूँ। He removes Rena's pride for Sergius heroism तो वो रैना के गर्व को दूर करता है जो कि सर्जियस की हीरोइज्म के लिए था, यानी उसके नायकत्व के लिए था बाय सेइंग ये कहकर that Sergius acted like a fool कि सर्जियस ने एक बेवकूफ़ की तरह व्यवहार किया था when he led his regiment जब उसने अपनी रेजिमेंट का नेतृत्व किया on a battery of machine guns यानी मशीन गन्स के सामने। ही रिमार्क्ड उसने टिप्पणी की that nine soldiers out of ten are born fools यानी दस में से नौ सैनिक पैदाइशी मूर्ख होते हैं। आगे बढ़ते हैं। आप अपना शॉर्ट ले लीजिए भाई, जिनको लेना है, वैसे तो ज़रूरत है नहीं। पढ़ लीजिए बस, एक बार वीडियो को देख लीजिए तो आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा। आ, फिर आगे ही एक्सपोजेस द रियलिटी वो रियलिटी दिखाता है that common that like common people कि आम लोगों की तरह सोल्जर्स ऑल्सो फियर डेथ सैनिकों को भी मौत का डर लगता है। दिस रियल अकाउंट ये वास्तविक लेखा जोखा ऑफ़ सोल्जर्स सैनिकों का इम्प्रेसेस रैना रैना को प्रभावित करता है सो मच इतना ज़्यादा that she offers her father's old coat कि अब वो अपने पिताजी का पुराना कोट दे देती है टू ब्लंशली ब्लंशली को टू पुट ऑन पहनने के लिए टू एस्केप सेफली कि वो सुरक्षित तरीके से निकल सके। She puts her photo also in the pocket of the coat वो अपना फ़ोटो भी रखती है उस कोट के पॉकेट में। It is this victory of realism on romanticism यही वो जीत है वास्तविकता की कल्पना के ऊपर। That makes the play an anti romantic comedy जो कि इस नाटक को anti-romantic comedy बनाता है। सर्जियस हायर लव सर्जियस का उच्च प्यार, यानी जो प्लेटोनिक लव होता है, वो Sergius claims a romantic higher love Sergius ये दावा करता है कि वो बहुत उच्च कोटि का प्यार करता है फॉर रैना, यानी रैना से। आपको याद होगा वो dialogue let me be the worshipper मुझे पुजारी बनने दो डियर प्रिय। ये रैना से कहता है कि रैना मुझे पुजारी बनने दो। रैना कहती है ना कि मैं तुम्हारी पूजा करती हूँ तो वो कहता है कि नहीं नहीं, मुझे पुजारी बनने दो। You little no तुम्हें बिल्कुल नहीं मालूम how unworthy कि कितना नलायक इवन the best Man यानी सबसे अच्छा आदमी भी इज़ होता है ऑफ़ अ गर्ल्स पैशन एक लड़की की मोहब्बत का। तो इतने ऊँचे ऊँचे विचार वो बोलता है, लेकिन but when he is alone with Louka जब वो लूका के साथ अकेला होता है he says तब वो कहता है सर्जियस क्या कहता है? Again putting his arm around her अपनी बाहें लूका के चारों ओर डालते हुए you are a provoking little witch Louka Louka तुम एक छोटी सी उकसाने वाली, भड़काने वाली चुड़ैल हो लूका। ऐसे करके उसको चूमता है, उसके कमर में हाथ डालता है, कहाँ रैना के साथ एंगेज्ड है और इतना उच्च कोटि का प्यार करता है, लेकिन जैसे ही लूका को देखता है तो बस बस फिर सब कुछ भूल जाता है। Raina also call Sergius my hero my king. Raina भी सर्जियस को माई, मेरा हीरो मेरा राजा कहती है। While she has already given her photo to Captain Bluntschli, जबकि वो पहले ही कैप्टन ब्लंशली को अपना फ़ोटो दे चुकी है कोर्ट में रख के, और उसमें कुछ लिखा भी था, to my chocolate cream soldier, ये लिखता, लिखा हुआ था। It exposes, इससे पोल खुलती है the emptiness, खोखलेपन की, ऑफ रोमांटिक हायर लव, यानी कल्पना से भरे हुए ऊँचे प्यार की, and makes the play anti romantic, और ये जो नाटक है वो एंटी रोमांटिक बन जाता है। तो अभी मेरे पास कई और किताबें हैं जिनमें और थोड़ा अलग-अलग तरीके से दिया गया है, तो मैं तो इस वीडियो को खूब बड़ा बना सकती हूँ और आपको और ढेर सारा मैटर दे सकती हूँ, लेकिन आ, कोई फ़ायदा नहीं, इतना मैटर आपके लिए काफ़ी है। और अगर आपने ड्रामा पढ़ा है तब तो आप अपनी तरफ से भी जोड़ सकते हैं। आ, कुछ कोट्स अगर आप याद कर लें, जैसे ये जो कोटेशंस दे रखे हैं, ये जो डायलॉग्स यहाँ पर सर्जियस के दे रखे हैं, है ना, ऊपर कैप्टन ब्लंशली का डायलॉग भी आया था, तो ये डायलॉग्स आप रट लें और एज it is अपने एग्ज़ाम में अगर लिखेंगे अपने लॉन्ग आंसर में तो उसका अच्छा इंप्रेशन जाता है। ना रट पाएँ तो भी कोई बात नहीं, आप अपने वर्ड्स में भी लिखें तो अच्छा। ये जो कोट्स हैं इनको आप थोड़ा हाईलाइट या अंडरलाइन कर दिया कीजिए एग्ज़ाम में जब अपना लॉन्ग आंसर लिखें तो कोटेशन को ब्लैक पेन से लिख दीजिए या फिर या फिर उसको अंडरलाइन कर दीजिए, जिससे कि एग्जामिनर को दिखे आपका कोटेशन, या जो भी इम्पोर्टेंट बात आप लिखें उसको एक बार अंडरलाइन कर दें या फिर ब्लैक पेन से लिख दें, तो चीज़ें हाईलाइट हो जाती हैं, तो थोड़ा सा एग्जामिनर पर अच्छा इंप्रेशन पड़ता है और आपके अच्छे मार्क्स आ जाते हैं। चलिए, ये टिप्स तो मैं देती रहती हूँ आपको बीच-बीच में आ, हर वीडियो में। आ, ठीक है, जितना आप इन टिप्स पर काम कर लेंगे, खुद अपनी भी अपनी भी इंटेलेक्ट आप लोग यूज़ कीजिए और उम्मीद है आप अच्छा करेंगे। ये वीडियो मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। धन्यवाद।